सील नंबर पांच सुरा, मेरे, मज, पमादटाना, वेरमनी, सिख्खा, पदंग, समादयामी शराब चीज ही ऐसी है ना छोड़ी जाए नशा शराब में होता तो नाचती बोदल आँखों से पी या मैं खाने से पी और शराब की लद आपने सराब के या नसीले पदारतों के दुनिया में बड़े-बड़े कादना में बड़े-बड़े कभिता, बड़े-बड़े मुशायरे बड़े-बड़े शायर, बड़े-बड़े अशार बड़े-बड़े शेर, बड़े-बड़े लोकतियां, कहानिया और बहुत सारे नाटक मंच आपने देखे होंगे कभी आपने अगर ध्यान दिया हो तो शराप को बहुत ज़्यादा महीमा मंडित करकर पूरी दुनिया में दिखाया जाता है जो भगवान बुद्ध ने पांच सील दिये पांचों सील जरूरी होते हैं उनमेंसे कोई भी सील छोड़ा नहीं जा सकता चार सील पहले बताए जा चुके हैं ये पांच मां सील है सुरा मेरे मज़ पमादिठाना वेर मनी सिख पदंग समाद्या की इसमें सुरा का जो मतलब है सुरा है वो आसब जो नसीले पधार्थ जिस से आते हैं मज्ज का मतलब होता है, जो आपने देखा होगा, मद निशेद, संस्काइद भासा में मज्ज को मद बोलते हैं, यानि कि जो मद में आपको ले आए, मद मस्त कर दे, ऐसी चीज़ें, ऐसे पधार्ट, ऐसी बाते हैं. मगर इसमें जो इससे भी ज्यादा इंपोर्टेंट है, वो है पमादित ठाना, पमादित ठाना जो शब्द है, इसका मतलब है जो पमाद के स्थान है, यानि जहां आप पमाद में पढ़ जाते हैं, जहां पमाद आपको ले के जाता है, जहां आप पिरमाद में पढ़ जाते ह है ऐसे स्थान वेर्मणी का मतलब है विरत रहना है सिख्था पतं का मतलब है सिख्षा के पद यानि एजूकेशन के जो स्टैप्स हैं एजूकेशन और समाधियामी का मतलब है सम माने बरावत पूरी तरह से आदियामी का मतलब है लेता हूँ गरन करता हूँ यानि कि जो नसीले दर्वे पदार्त हैं जिसको सुरा बोलते हैं या ठोस पदार्त हैं जिसे मेरिया बोलते हैं या मध्ध जो चीज़ है जो मस्त कर देती है ऐसे पदार्त है या जो ऐसे स्थान है जहाँ इन सब चीजों में प्रमत हो जाता है आदमी जहाँ दुनिया में कहीं भी प्रमाद में जा सकता है उनसे अलग रहने की उनसे विरत रहने की मैं पिटिग्या करने की सिख्छा गिरन करता हूँ इसा नहीं हो सकता कि कोई व्यक्ति अगर बुद्ध के सीलों का पलंग करे और वो यह कहे कि मैं चार सील का पलंग करता हूँ पांच में का नहीं करता हूँ यह पांचों ही जो सील है वारित सील कहे जाते हैं वारित का मतलब है कि इसमें नहीं करने का है यानि कि चोरी नहीं करना है, वेवचार नहीं करना है, हत्यार नहीं करनी है, जूट नहीं बोलना है और नशीले पदाप नहीं करना है, पांचों में नहीं सब्ध आता है इसको वारित बोलते हैं, इसी को वरती रहना बोलते हैं 24 गंटे 355 दिन आपको इनसे वरत रहना है वरती रहना इसलिए वारित बुला जाता है यह जो सुरा वाला है सुरा मेरे मज्जे वाला जो शराब वाला है यह सील क्यों पढ़ा और क्यों इसकी जरूरत पढ़ी भगवान बुद्ध ने जो यह सील बताए हैं सील का मतलग है कि जो आपके वचन को जो आप बोलते हैं और आपके जो काम है उसको मन से सैयत कर दे वो बात है जो मन से बलकुर ठीक कर दे शांत कर दे और आपको लाबकारी हो वो सारी बात है उनको सील कहा गया है भगवान बुद्ध के समय से पहले बहुत प्राचिन काल में भारत में कोई इस तरह की वेवचार या चोरी या नशा या पता नहीं होते थे बहुत सारे लोगों ने जो गुस्पैट की भारत के अंदर वो अपने साथ बुराईयां लेके आए और उन्होंने बुराईयों का वेपार किया जो और जिगह जहां से वाए वहाँ चलती थी तो भारत के लोगों को भी उन्हें इन बुराईयों में डालना सुरू किया क्योंकि किसी को अगर तलवार से या किसी को बंदुक से या किसी को अगर जबर जस्ती आप अपना गुलाम या अपना सले बनाना चाहेंगे या उसे कमजोर करना चाहेंगे तो वो फिर उठ खड़ा होगा मगर अगर उसके परिवार में, उसके पुत्र पुत्री में, उसके खांदान में या उसके अंदर अगर कोई बुराई डाल देते हैं, कोई वैसन डाल देते हैं तो या कोई आसन डाल देते हैं तो फिर वो आपका पर्मनेंट गुलाम हो जाता है और वो इतना गुलाम हो जाता है कि उस गुलामी के चकर में वो अपने बीबी बच्चों को भी आपको दे जाएगा अपना पैसा, अपना रुपी, अपना खेट, अपना जमीन जायाद यहा आद में बहुत सारी चीज़ें आती हैं जैसे प्रमादी का जो मतलब होता है कि जिस चीज़ का आपको लत या राग लग जाए ऐसी चीज़, बहुत सारी चीज़ उसमें उस समय आती हैं तो उस सारी चीजों की आदत भारत के लोगों को डाली गई और भारत के लोगों को फिर जंजीरों में बांदने की जोट नहीं पड़ी वो सारे के सारे पर्मानेंट गुलाम होगे उन लोगों के जो लोग बाहर से गुस्पैट करके आए और इन बुरी आदतों को लेके आए इसलिए ये बुरी आदते हैं भगवान बुद्ध के समय में लगबग सारी छोड़ी है जो ये कहते हैं क्योंकि बार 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 मन में डाला जाता है कि शराब चीज ही ऐसी है कि ना चोड़ी जाए ये बार बार मन में इसलिए डाला जाता है कि आपको लगे कि शराब बहुत बड़ी चीज है या बहुत बड़ी इसका आदत है जो छोट नहीं सकती जैसा कि कॉरोना के समय में आप देख रहे हैं कि जितने भी लोग थे शराब पीने वाले या सिवट पीने वाले या नशा पता करने वाले जिनको मिली उन्होंने अपनी जरुद पूरी करने के लिए इस आदत को पूरी करने के लिए इस्तमाल किया या जिनोंने बहुत उंचे दामों पर चोरी छुपे लिया उन्होंने किया और जिनको नहीं मिली उन्हें कोई आदत भी नहीं पड़ी यानि कि उनकी छूट गई आदत बहुत लोगों की आदत छूट गई और जब अबिलेबल होगी तो फिर वो उसकी तरफ मन करेगा और हो जाएगा ये बिसिकली काम कैसे करती है अगर ये समझ लें कि ये आदत काम कैसे करती है तो इसे छोड़ना आसान होगा क्योंकि शराब ऐसी चीज है जो छोड़ी जा सकती है क्योंकि जो आदत परती है वो छोड़ी जा सकती है भगवान बुद्ध के समय में और असोक के समय तक असोक के पोत्र के समय तक और बहुत बात तक भी लोगों ने ये सारी चीज़ें छोड़ दी क्योंकि पंचील का पालन पूरे देस में होता था और सारी बुराईयां लगबग लोगों ने छोड़ दी थी तब ही भारत बहुत ज़्यादा सकती साली हुआ और सबसे ज़्यादा अखंड भारत और ब्रत भारत उसी समय रहा तो काम कैसे करती है जब पहली बार आपके सामने कोई शराब लेके आता है कोई नशिला पदात लेके आता है या कोई मज लेके आता है या कोई प्रमत्त का सामन लेके आता है तो आप ध्यान देंगे कि आपको आदत नहीं है यानि पहले से कोई आदत आपको पड़ी हुई नहीं है इसलिए ये कहना कि इसकी शराव के हमें आदत लग गई आदत लगी नहीं है क्योंकि शराव आपके पास जब पहली बार आई है या नशिला पदाथ पहली बार आया है तो आपने उसका सेवन किया है पहली बार सेवन करने वाले जितने भी विक्ती है उनका जो experience है वो बहुत बेकार और गटिया होता है क्योंकि ना तो शराव मिठी होती है ना तंबा को मिठा होता है ना ही चरस गांजा आफीम जो हैं वो मिठी होती है ना ही उनके कोई impact अच्छे आते हैं और पहली बार में कहीं किसी को आदत भी नहीं पड़ती मगर जब वो उसको घ्रन करता है तो ये पधार्थ कैसे काम करते हैं इन पधार्थ को लेने के बाद में आपका जो sense का system है यानि कि जो आपका इद्दी का तंत्र है इद्दी का तंत्र उसको बोलते हैं जो आपको जागरुक रखता है जो आपको विजल रखता है जो आपको चेताता रहता है जो आपकी चेतना होती है जैसे मैं अभी कैमरे के आगे बैठा हूँ तो कैमरा कैसे काम कर रहा है कैसे नहीं मैं 100% चेतना के साथ काम कर रहा हूँ मगर अगर मैं कोई नसीला पधात ले लेता हूँ तो फिर मेरा जो सैंस है वो 100% काम नहीं करेगा उसकी जो efficency है काम करने की छंता है वो कमजूर हो याईगी ये जो पधात हैं ये मेरे काम करने की छंता को कम कर देंगे और मेरे blood pressure को भी गम कर देंगे तो मुझे ऐसा लगेगा कि जैसे सब कुछ आराम में है क्योंकि नीद की जो मुद्रा होती है जिस समय नीद आती है उस समय भी हमारी बोडी काम करना तम करती जाती है और बंद कर देती है सेंस सारे बंद हो जाते हैं, जो तंट हैं, जो इंदियां हैं वो बंद हो जाते हैं, तो हमें relax मिलता है क्योंकि अब machine हमारी काम नहीं कर रहे हैं, तो ये चलती हुई machine को अचाना की slow down कर देते हैं, और उसको ऐसा लगता है जैसे relax mode में या आनाम वाले मोड में आ गए है तो लगता है कि बड़ा अच्छा है क्योंकि अब सरीर पर जो नहीं पड़ रहा अब बेन पर जो नहीं पड़ रहा अब मन और मस्तिक्स बिल्कुल आराम में आ गए है ब्लेट पैसर कम है तो अचानक हाई स्पीड से चलती हुई कार जो सौकी स्पीड जा रही है अगर अचानक वो 20-30 की स्पीड से आ जाया तो अचानक लगता है कि वो आराम में आ गए है तो ये बड़ा मन को थोड़ा सा अच्छा लगता है सरीर को अच्छा लगता है मार चाहती है कि सरीर को जल्दी से जल्दी खतम करगे अपना काम खतम करे सरीर के अंदर जो मार की और डैथ की फाइल होती है वो 24 गंटे एक्टिवीट रहती है वो 24 गंटे कहती है कि आप कोई ऐसा काम ना करे जिससे सरीर जादा दिन तक चले तो वो हमेशा ऐसे कामों के लिए आपको प्रिवित करती है जो मार है या निगिटिव उर्जा है जो आपके सरीर के अंदर ही होती है जिससे आप अपने सरीर की जादा देर चलने वाले या स्वस्थ होने वाले काम को छोड़ दें तो शराव या नशिले पदात उसी में आते हैं जैसे वो पहुंशते हैं तो मार का मन पसंद वो भोजन है यानि कि मार उसको बड़ा पसंद करती है कि ये बहुत अच्छा भोजन आया है जिससे कि मेरा काम आसान हो गया अब इसका सरीड डाउन होने लगा है अगर आपको नशिला पदात बहुत ज़्यादा सेवन कर लेंगे तो मर भी जाएंगे यानि मार का काम जल्दी खतम हो जाएगा तो मार बार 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 कैसे उसको याद कराती है कि आपको दुबारा से शराब लेनी है या नशिला पदात लेना है इसका एक पहली बाद जब कुछ 7 करता है तो इसका एक फोल्टर बनता है इसकी एक जानकारी का खाता खुलता है खाता खुलता है सरीर के अंदर कि ये वाला पधात लेने से मेरे सरीर में बड़ा relaxation आया अगर ऐसा जोड़ा गया है तो और जो लोग ये सोचते हैं और ये समझते हैं और ये जानते हैं कि ये पधात लेने के बाद मेरा सरीर डाउन हो गया और मेरे सरीर में ये कमी आ गई मेरे सरीर में दर्द हुआ, मेरे पेट में दर्द हुआ, मेरा ब्रेन काम करना कम किया मेरा जो खून का दोरा है जो ब्लड का प्रेसर है वो बड़ा कम हो गया मेरी उर्जा कम हो गई मैं काम नहीं कर पाया मैं पढ़ नहीं पाया वो अपने फोल्डर में लिखते हैं कि ये पधार्थ खराब है ये पधार्थ नहीं लेना है इसने ध्यान दीजिए कि दुनिया में पहली बार सराब या नशिला पदात पीने के लिए या पीने के बाद हर एक आदमी को लत नहीं लगती हर एक आदमी इसकी ले में नहीं आता हर एक आदमी इसकी पकड़ में नहीं आता वो लोग पकल में आते हैं जो मन से बहुत कमजोर होते हैं जो अग्यान होते हैं जो जानकारी जिनको नहीं होती है जिनका वियाना बहुत कमजोर होता है इसका मतलब यह हुआ कि अगर आप मन से कमजोर हैं और आपका वियाना आपका अंदर से जो शक्ती है, मार है या इसने relaxation की feeling दी या इसने सरीर को खराब हुई या चक्कर आए या पेट में दर्ध हुआ या एचिस हुई या दस्त लगे या लेटिन में लूज मोसन आए या पेट में अधन हुई या blood pressure उपर हुआ या नीचे हुआ या सरीर में घवराट हुई या तवित खराब हुई ये सारी चीज़ें सरीर रिकॉर्ड करता है और रिकॉर्ड करने के बाद उस फोल्डर में डाल देता है अब आपको जब भी दोबारा शराब या नशिला पदहार्त या सिगरेट या तंबाकू या अफीम चरस गांजा दिखाई देगा तो आपका वो फोल्डर एक्टिव मगर आपका मन इस बात को जानता है कि ये पदहात ठीक नहीं है क्योंकि जो लोग अपने फोल्डर में ये जुड़े होते हैं उनका कॉंशनस मैंड ये बताता है कि शराब पीना ठीक नहीं है दुनिया में एक भी व्यक्ति ऐसा आपको नहीं मिलेगा जो चाहे बेशक शरा ना देता है ना अपलाता है ये इसकी खास बात है इसका मतलब ये बुरी चीज़ है और बुराई की सामान है तो जब मन बार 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 इसको मांगता है तो उसको राग बोलते हैं ये राग आपके सरीर में आ जाता है इस राग की वैसे आपको सराब अच्छी लगती ह बाकी शराब के इतनी ज़्यादा महिमा मंड़ित की जाती है नशे के पदारत के इतनी ज़्यादा महिमा मंड़ित की जाती है कि जो ना भी लेने वाले हैं वो भी इसको ट्राई करने के लिए कोशिश करते हैं ये है क्या, इसको देखें, ये कैसे काम करता है, क्या चीज़ है तो शराब कहीं आपके अंदर जरूत का सामा नहीं है वो सिर्फ एक राग है जो आपके अंदर फाइलर फॉल्डर बना हुआ है अगर आप उसको ध्यान से देखेंगे क्योंकि शरीर को शराब की आपसकता, शरीर को नशे की पदारत की आपसकता नहीं होती है जो नशे की पदारत की आपसकता होती है, वो पहले मन मांगता है यानि मन में आता है कि ये सेवन करना है या नहीं, ये पीना है या नहीं, ये खाना है या नहीं अगर मन से आपने उसको मने कर दिया, रिजेक्ट कर दिया तो फिर शरीर को आपशकता नहीं है मगर अगर आपने मन में इसको बार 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 रिपीट किया कि मुझे तो बड़ा अच्छा लागा, मुझे तो बहुत अच्छा लागा मुझे तो चाहिए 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 तो इसको लत बोलते हैं इसको राग बोलते हैं ये बड़ा होता जाता है ये एक बीमारी बन जाता है उसके बाद फिर आप अपने बच्चों को बेचेंगे अपने घर का सामान बेचेंगे अपनी जोयलरी बेचेंगे अपनी बची हुई गर्मी मिलती है ये बिलकुल जूट बात है जितना गरम पानी पीने से गर्मी मिलती है उससे कम सराब से गर्मी मिलती है क्योंकि अलकॉल तूटके गलुकोज में बदलता है गर्म पानी पी लेंगे तो उससे भी आपको एनरजी तुरंत मिल जाएगी तुरंत सरीर आपका गर दिवामंडित किया जाता है, खास द्रूशों के अंदर, यानी मेल के अंदर, उनको लगता है के शराब बोगल भाली आलेशान बात होती है जादा पिएगा तो जादा बात होगी, मेहनी पिएगा तो बड़ा रॉयल हो जाएगा और सराब बेशने वाली जो कंपनिया हैं उनके मुनाफ़े सेंकड़ गुना होते हैं एक एल्गो हल एक लीटर की जो पैदाईश है वो 10-12 रुपे में हो जाती है मगर उसे एक चमकदार बोतल में एप्टाइजमिन के साथ में वो 2,000, 5,000, 3,000, 2,000, 80,000, 20,000, 30,000 जो कीमत चाहें उसकी ले सकने हैं जितना उसको महिमा मंडित करते हैं उतना ही ज़्यादा यही ठीक तंबाकूगा और नशिले पदार्तों का बागी का है इस पूरे धंदे में इतना ज़्यादा पैसा है इतना ज़्यादा पैसा है कि लोगों को जबर जस्ती जबर जस्ती प्लेस किया जाता है पताया जाता है कि इसका सेवन करो इसको बहुत ग्लेमराइज करके दिखाया जाता है पिच्चरों में, नाटकों में, पोस्टों में, एफटराइजमेंट में ताकि आदमी को इसकी जिक्यासा लगे उसके सामने बार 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 पोष्ट राए उसको लगे कि इसे पीना बड़े शान की बात है बड़ी इज़त की बात है बहुत बड़ा शेटस हो जाएगा बहुत बड़ी मानता हो जाएगी और कैईवार बच्चों के मन में आता है कि ये बड़ो का काम है अगर इसे हम पीएंगे तो हम खुद बड़े हो जाएंगे इस तरह से ये पूरी दुनिया को ये जवजस्ती कुछ लोग जो इसका मुनाफ़ा कमाते हैं इसका पैसा कमाते हैं वो इसके धंदे के लिए पूरी दुनिया को ये जहर बाटते हैं मगर ये किसी को नहीं छोड़ता क्योंकि ये समानता प्यादा रहे थे उनके खुद के बच्चे भी जो शराब बिशते हैं क्योंकि भगवान बुद्ध ने जो अपना आठंगों का मार गया उसमें का है सम्यक आज भी का यानि कि अगर आप अपने कमाने को धंदे को सही नहीं रखेंगे और किसी को पाप करमें डालके पैसा कमाएंगे तो आपके बच्चे जीवन भर इसका दुख पाएंगे आपकी पीडियों की पीडियों उसका दुख पाएंगे इसके सराव बेचके या सराव की परमिशन देके या सराव को अलाव करके जो लोग यह सोचते हैं कि हमने कोई अच्छा काम किया है किसी को मारना या मारने का सामन प्लाना या उसके घर को बरवाद करने का सामन प्लाना या उसको खतम करने का सामन प्लाना कभी भी अच्छा काम नहीं हो सकता इससे देश भी बरवाद होता है व्रक्ती बरवाद होता है समाज बरवाद होता है और जो पैसा अगर कोई कमाता है तो वो भी बरवाद होता है क्योंकि इतने ज़्यादा लोग इससे बीमार रहते हैं इतनी ज़्यादा तोड़फुल होती है इतनी ज़्यादा क्राइम होता है कि सारा जो सामाजिक सिस्टम है वो उस पैसे के आगे बेकार हो जाता है उससे ज़्यादा पैसा खर्च होता है आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि कोई शरावी सराव पीता है तो पहले पैसा बरबाद करता है उसके जब बाद उसका घर बरबाद होता है क्योंकि उसके घर में शांती रहती है उसके बच्चे बरबाद होते हैं क्योंकि वो अपने सरावी बाप को ना इच्चत देते हैं और ना ही उसको कोई बाद उसकी मानते हैं उसके बाद में जब वो बिवार होता है तो उसका पैसा बरवाद हो जाता है और मरने के बाद भी उसे इच्चत नहीं मिलती कहते हैं कि वो साला सरावी था मर गया यानि साला सरावी फिरी में गाली दे के उसको नवाजा जाता है और कोई उसकी मरने के बाद भी इचत नहीं करता तो इससे कोई फाइदा नहीं है ना सामाजिक है, ना आर्थिक है, ना राजनितिक है, ना धार्मिक है ना ही किसी देश को है हाँ अगर किसी देश की परजा को गुलाम मनाना हो किसी देश को बरवाद करना हो किसी देश को ختم करना हो और किसी देश को आगे ना बढ़ना हो तो सराव को जरूर बेचना चाहिए और खुब बडा चड़ा कर बेचना चाहिए क्योंकि सराव बेचने से कुछ पैसा देश को लगता है क्या आजायेगा मगर उससे ज़्यादा उसका पैसा हॉस्पिटल में उससे ज़्यादा पैसा उसका पुलिस की कारवाई में उससे ज़्यादा पैसा उसका अदालतों की कारवाई में उससे ज़्यादा पैसा उसके जो बच्चे बिगरते हैं उनको ठीक करने में उससे ज़्यादा पैसा जो पूरे मुहलेम असानती होती है उसको ठीक करने में चला जाता है इसलिए वो पैसा भी काम्याब नहीं होता बलकर और पैसा खर्च हो जाता है ये बुराई है बुराई जहां भी जाएगी बुरा काम ही करेगी अच्छा काम नहीं कर सकती शराब के बारे में आप किसी भी व्यक्ति से ये नहीं कह सकते कि ये बहुत अच्छी चीज है अगर ये बहुत अच्छी चीज होती तो बच्चे को पैदा होते ही शहद नहीं कलाया जाता शराब प्लाए जाती, मगर कोई भी व्यक्ति चाहे बेसे को शराब पीता हो, अपने बच्चे को पैदा होते ही शहत चटवाता है, शराब नहीं चटवाता कभी भी और शराबी खांदान में शराबी भी अपने बच्चों की शादी करना पसंद नहीं करता यानि कि दो सरावी आपस में रिस्दार बनने को तैयार नहीं है क्योंकि सरावियों में शादी कौन करेगा इसलिए सराव एक ऐसी बुराई है जो हमेशा चंद लोगों को फाइदा देती है पैसे का सामाजिक फाइदा उनको भी नहीं है इसलिए भगवान बुद्ध ने अपने पाँच सीलों में ये सील पाँच मा दिया ये इसलिए दिया क्योंकि उस समय बहुत सारे लोग इन वैसनों में पड़े हुए थे और भगवान बुद्ध ने प्रयास किया और मेहनत की और लोगों को पढ़ाया और समझाया और दिखाया कि देखो शराब कैसे नुक्सान करती है आओ एही पस्सी को आओ विपस्ना करो और देखो कि सरीर को कैसे प्रभावित करती है जब कोई व्यक्ती नसिला पधात लेता है तो उसका सरीर उसके सामने ही मरना सुरू हो जाता है क्योंकि मरने की अवस्ता और सराब पीने की बाद की अवस्ता एक है जब आदि मरता है तब भी उसका सरीर कमजोर होता चला जाता है और जब सराब पीता है तब भी उसका सरीर कमजोर होता चला जाता है ये बात जिसको एहसास हो जाती है वो जीवन भर के लिए शराब छोड़ देता है शराब में जो लोग ये कहते हैं कि नसीले पदार्त या सराब या इसकी बहुत ज़्यादा तारिफ करते हैं या मेडिकल साइंस मों बताते हैं मेडिकल साइंस में एक सिंगल लाइन नहीं लिखी हुई कहीं जो इस बात को कह दे के शराब सरी के लिए ठीक है एलकोहल और इमिकल रेक्शन में काम आ सकता है एलकोहल से बहुत सारी चीज़ें आ सकती है एलकोहल को आप जलाएंगे तो आप हाथ सीख सकते हैं एलकोहल का एक खीटर बना सकते हैं लाइट जला सकते हैं एलकोहल से कार चला सकते हैं या होमेपैतिकी दवायों में सम्में एलकोहल होता है उसमें डालके संदक्षित कर सकते हैं एलकोहल के बहुत इस्तमाल हो सकते हैं मगर एलकोहल को सरीर के अंदर डालने का प्राकरतिक नियम नहीं है प्रकतिने एल्कोहल को सरीर के अंदर डालने का नियम ही नहीं बराया अगर ऐसा बनाया होता तो कहीं न कहीं एल्कोहल अपने आप पैदा होता जो मनुस्य नहीं या जानवर नहीं उसको पी के पहले से बहुत पहले से डबलब किया होता इसलिए एलकोहल जहर होता है अगर कोई जो ऐसा एलकोहल है जो अन्प्यूरिफाइड है अगर उसको आदमी सेवन कर ले तो तुननत मर जाता है आपने हजारों ऐसी घटना देखी होंगी जबकि कच्चा एलकोहल पीके इंप्यूर एलकोहल पीके लोग मर गए और मरते रहते हैं यह जो नशीले पदार्थ हैं यह जो सुरा मेर मच्ज है यह जब सरीर में जाते हैं तो यह सरीर में जो आपके मन के अंदर जो फाइलें बनी हुई है वो अच्छी फाइलों को बंद कर देते हैं यानि कि जो काम आप अच्छे करने वाले हैं, वो बंद कर देते हैं, और जो फाइल आपकी गंदी फाइल हैं, जो क्रोध की है, काम की है, लालसा की है, इर्षा की है, विपसना की है, गाली करोच की है, हत्या की है, क्रिमिनल की है, उन सब फाइलों को खोल देते हैं, इसलिए नसीले पधार्त लेने के बाद में आदमी अच्छे काम नहीं करता उसके मन में सबकॉंसेस मैंड में जो दबे हुए मन के अंदर जो बुरे काम होते हैं वो सारे के सारे एक साथ निकल के आ जाते हैं और वो उक्रूप धान करते हैं चुकि मन बहुत कमजर होता है, इसलिए मन उन फाइलों को रोक नहीं पाता, यह जो नशिला पधारत है, यह उनको रोकने के लिए मना कर देता है। और मार हावी हो जाता है सराब के नसे में चरस गांजे अफीम के नसे में या जो ड्रक्स लेते हैं उसके नसे में या जितने भी पिकार के मज्ज हैं या प्रमाद हैं उस नसे में आदमी सारे निगेटिव काम ही करता है सब उल्टे काम ही करता है कभी भी कोई भी आदमी आपको नशे में अच्छा काम करता हुआ नहीं मिलेगा ये नशे की खास बात है भगवान बुद्ध ने इसको बहुत पारिकी से समझा कि ये कैसे मन पे हावी होता है और कैसे आदमी की अच्छाईयों को हरण कर लेता है और बुराईयों को खुराग देता है बुराईयों को ये आगे बढाता है और बुराईयों मन पे हावी हो जाती है और आदमी जो अपने परिवार की रक्षा करने के लिए त्यार होता है वो उसका बख्चन कर देता है यानि कि जिस पतनी को बचाने के लिए वो जान लगाता है जिन बच्चों को खाने कमाने के लिए खाना लाने के लिए वो पुरी जिन की लगाता है सराब के या नशिले पधात के प्रभाव में आके कैई वार उनकी भी हत्या कर देता है उनको मारता भी है उनको पीटता भी है इसलिए सराव बहुत ही जादा बुरी चीज है भगवान बुद्धने कहा है कि अगर शेर आपके सामने आ जाए तो उससे मत डरना मगर अगर शराव सामने आ जाए खाना वेर्मनी बहुत ही बढ़िया और बहुत शांदार सील है ये पांचवा सील है आप इन सीलों को जीवन में अपनाईए और बुद्ध पूर्णमा मनाईए धन्यवाद दांवन शरनं गचामे संखन शरनं गचामे गचामे संखन शरनं गचामे